आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा आज का प्रश्न है, मूलरोमों द्वारा खनिज लवणों का अवशोषण होता है, जिसमें हमारे पास चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है अणुओं के रूप में, दूसरा आयनों के रूप में, तीसरा यौगिकों के रूप में तथा चौथा है वसा के रूप में। तो हमें प्रश्न में पूछा गया है कि जो जैसे कि यह पादप है, ठीक है, और पादप की यह जड़, और जड़ का जो आगे वाला भाग होता है जो कि रोम की तरह होता है, उसे हम कहते हैं मूल रोम। तो इस मूल रोम के द्वारा जो जल का अवशोषण होता है वह किस रूप में होता है, इन चारों विकल्प में से किस रूप में होता है। तो अब हम देखते हैं कि यह जड़ की जो मूल रोम होती है यह जल तथा इसके अतिरिक्त खनिज लवण का अवशोषण करती हैं, ठीक है, जल और खनिज लवण अवशोषित करती हैं। तो देखते हैं दोस्तों कि यह जल तथा खनिज लवण किस प्रकार से अवशोषित करती हैं, क्योंकि दोस्तों जो मूलरोम होते हैं यह विसरण की क्रिया में सहायता करते हैं या विसरण की क्रिया के द्वारा जल तथा लवण को अवशोषित करते हैं। क्योंकि विसरण की क्रिया में क्या होता है कि ऐसी प्रक्रिया जिसमें द्रव के कण जो होते हैं किसी दूसरे द्रव के कण, ठीक है, तो हम मान लेते हैं कि मिट्टी में से जल के कण, यह जल के कण है, यह मिट्टी में से जल के कण है, और यह जल के कण किसी दूसरे द्रव में जाते हैं। जैसे कि यह जो मूलरोम होती है, मूलरोम में कोशिका द्रव होता है, जैसे कि यह मूलरोम का कोशिका द्रव है और यह जल के कण है, और यह जल के कण इसमें जाएंगे, इसमें प्रवेश करेंगे। तो जो जल का सूत्र होता है वह होता है H2O, यानी कि जो हाइड्रोजन के जो अणु होते हैं वह होते हैं दो, तथा इसके अतिरिक्त ऑक्सीजन का एक मॉलिक्यूल। तो दोस्तों यह मूलरोम क्या करती है कि आयंस के द्वारा या आयंस के रूप में इस विसरण प्रक्रिया के द्वारा इस जल के कण को अवशोषित करती हैं। किसके रूप में? आयन के रूप में। तो दोस्तों यह हाइड्रोजन को अवशोषित करती हैं आयंस के रूप में, यानी कि प्लस के रूप में, ठीक है, और इसके अतिरिक्त यह ऑक्सीजन को भी अवशोषित करती हैं आयंस के रूप में। तो इन दोनों को यह आयंस के रूप में अवशोषित कर रही हैं। तो इसी कारण से दोस्तों यह जो मूलरोम होती है ना, यह विसरण की प्रक्रिया के द्वारा जो द्रव के कण होते हैं वह दूसरे द्रव में जाते हैं, यानी कि यह जो जल के कण है यह मूलरोम की कोशिका द्रव में जाते हैं, और इसी कारण से आयन के रूप में यह इस जल को अवशोषित करते हैं या खनिज लवण को अवशोषित करते हैं। तो हमारे चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें पहला है अणुओं के रूप में, यह ऑप्शन हमारा गलत सिद्ध होगा, क्योंकि दोस्तों अणु में क्या होता है कि जिस प्रकार हमने देखा कि H2O पूरा का पूरा, यानी कि जो जल का कण है ऐसा का ऐसा, नहीं दोस्तों यह गलत सिद्ध होता है, क्योंकि यह ऐसा ही ऐसा जल का कण अवशोषित नहीं करता, यह आयंस के रूप में परिवर्तित करने के बाद यह अवशोषित करता है। दूसरा है आयंस के रूप में, यह ऑप्शन हमारा सही सिद्ध होता है। तीसरा यौगिकों के रूप में, दोस्तों यौगिक क्या होते हैं, जैसे कि उदाहरण के लिए हम मान लेते हैं कि सी।
H तथा O यानी कि कार्बन, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन, इनसे जो मिलकर बना एक पदार्थ होता है उसे हम यौगिक कहते हैं और यौगिक के रूप में यह मूल रोम कभी भी अवशोषित नहीं करते हैं जल को। तो तीसरा ऑप्शन गलत सिद्ध होगा। चौथा ऑप्शन है वसा के रूप में। दोस्तों वसा यानी कि लिपिड भी हम जिसे कह सकते हैं और वसा जो होता है यह भी सी एच ओ से मिलकर बना एक यौगिक की तरह होता है और यह एक प्रकार का जैव यौगिक होता है। तो इस रूप में भी यह मूलरोम जल को अवशोषित नहीं करते हैं क्योंकि जल में जो होते हैं सिर्फ दो ही पाए जाते हैं, पहला होता है हाइड्रोजन, दूसरा होता है ऑक्सीजन। तो हमारा चौथा ऑप्शन गलत सिद्ध होगा। तो जिस प्रकार से हमने देखा दोस्तों कि मूलरोम द्वारा खनिज लवणों का जो अवशोषण होता है वह आयंस के रूप में होता है, आयनों के रूप में होता है। तो धन्यवाद दोस्तों, आशा करता हूँ आपको यह उत्तर जरूर समझ में आया होगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।